तो हाय फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं, क्या बात करेंगे जी, भूल गए, कैसे भूल जाइएगा <laughs> बताइए चुपचाप। देखिए, तो हम लोग बात करने वाले हैं history honours semester 3 का मेजर पेपर 5। ठीक है, आप किसी भी यूनिवर्सिटी में पढ़ाई करते हो, अगर आपका सब्जेक्ट ये है, क्या है, मेडिवल सोसाइटीज़ ऑफ वर्ल्ड, यानी कि विश्व के मध्ययुगीन समाज, ठीक है, मध्यकाल के समाज विश्व के, तो ये अगर आपको पढ़ना है मेडिवल सोसाइटीज़ ऑफ वर्ल्ड, ठीक है, तो आपका कोई भी यूनिवर्सिटी हो सबके काम में देगा। ठीक है, history semester 3 major paper 5, इसका हम लोग कंप्लीट नोट्स जानेंगे क्वेश्चन आंसर के साथ। लेकिन मैं स्पेशली बता दूं, ये आपका RANCHI UNIVERCITY हो गया, नीलांबर पीताम्बर यूनिवर्सिटी हो गया, इसके साथ ही आपके बहुत सारे यूनिवर्सिटीज़ में रखा जाता है। ठीक है, तो जिनका भी है उन सभी के काम में आएगा। सबसे पहले बता दूं, आपका जो पेपर है 3 घंटा का होता है, 75 मार्क्स का होता है, पास करने के लिए 30 नंबर लाना होता है। इसमें आपको 1 मार्क्स वाले 5 क्वेश्चन, 5 मार्क्स वाले 2 क्वेश्चन और 15 मार्क्स वाले टोटल 4 क्वेश्चन का आंसर करना होता है। ठीक है, चलिए देखते हैं सबसे पहले आपको 1 मार्क्स वाले क्वेश्चन और उससे पहले syllabus देख लेते हैं। तो syllabus क्या है एक बार देखिए, मैं आपको हिंदी में ही दिखाऊंगा, डर मत जाइए इंग्लिश देख के, ठीक है, क्योंकि मुझे मालूम है आप लोग हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं। ठीक है, तो हमारा जो है यूनिट 1, यह है आपका rise of Christianity and Islam, यानी कि इस्लाम धर्म और क्रिश्चियन, जिसको हम लोग ईसाई धर्म बोलते हैं, इसका उदय के बारे में जानना होगा यूनिट 1 में। यूनिट 2 में आपको पढ़ना है अर्ली मेडिवल यूरोप, ठीक है, यानी कि जब यूरोप बना उस टाइम का यूरोप का। तीसरा आपको जानना है यहाँ पे transition from ancient society of medieval societies in Europe, ठीक है। देन आपको जानना है 4 नंबर पे transition from medieval to modern age in Europe, ठीक है, तो पूरा प्राचीन काल से मध्यकाल तक का यूरोप, फिर मध्यकाल से आधुनिक काल तक का यूरोप, ठीक है। और फिर जानना है आपको यहाँ पे शहरीकरण के बारे में, अर्बनाइजेशन एंड डिस्कवरीज के बारे में, ठीक है। इसमें आपका मध्यकाल, टाउन और यूनिवर्सिटीज़ सभी के बारे में जानना है। यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ, प्रोफेसर गेस पेपर है RANCHI UNIVERCITY एनपीयू के लिए। अगर आप आ, इन दोनों यूनिवर्सिटी से हैं तो गेस पेपर नहीं खरीदें तो ख़रीद लीजिएगा, 35 रुपये का आता है, ठीक है। तो देखते हैं, ये आपका history major paper 5 का क्वेश्चन, यहाँ से आपका ऑब्जेक्टिव शुरू होता है। आप लोग सब कोई कर लीजिएगा खुद से, ठीक है। अभी मैं एक एक करके कराने लगूंगा तो <laughs> मतलब पूरा का बहुत लंबा क्लास हो जाएगा, ठीक है, इसलिए ये आप लोगों को खुद करना है। बाकी जिनके पास बुक नहीं है, ये गेस पेपर नहीं है, खरीद लीजिएगा, ठीक है।
बाकी मैं PDF दे दूंगा, लेकिन PDF का उपयोग आप लोग तब कीजिएगा जब आपके पास बुक नहीं हो, ठीक है। और जब बुक हो उस टाइम ऑफलाइन पढ़िए, जब बुक नहीं है कहीं बाहर गए हैं तब आप PDF से पढ़िए, ठीक है। देखिए नेक्स्ट यहाँ पे देखिए शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है जो कि पाँच मार्क्स वाले आएंगे, तो एक नंबर वाले तो पाँच आएंगे, ठीक है। उसका आंसर डायरेक्टली आपको आंसर करना होगा एक शब्द में या एक लाइन में। पाँच मार्क्स वाले जो आएंगे इसका आंसर करना है एक खड़ा पन्ना का दोनों side, both side of one page, ठीक है। एटलीस्ट 150 वर्ड्स में इसका आंसर करना है, ठीक है। तो इसमें आपके दो क्वेश्चन आएंगे, यहाँ से आप लोग कर लीजिएगा, ठीक है। देन आता है यहाँ आपका, यहाँ पे कितना छोटा हो गया जी, बड़ा हो जाइए थोड़ा सा, हाँ, लॉन्ग आंसर टाइप, ठीक है, पंद्रह मार्क्स वाले। और ये आपके टोटल एग्जाम में छः क्वेश्चन आएंगे जिसमें से किसी चार को बनाना होगा, तो पंद्रह चौका साठ, ठीक है, फिफ्टीन फोर जा सिक्सटी, तो ये हो गया आपका। और यहाँ पे जो पंद्रह मार्क्स वाले क्वेश्चन आएंगे उसका आंसर आपको करना है। अगर आपके लिखने की स्पीड स्पीड है तो आप तीन खड़ा पन्ना दैट मीन्स छः पेज में कीजिएगा। अगर आपके लिखने की स्पीड धीरे है तो आप दो खड़ा पन्ना दैट मीन्स चार पेज में कीजिएगा, ठीक है। उससे कम लिखिएगा तो भाई फेल हो सकते हैं, ठीक है। और अगर आप इतना लिखिएगा तो डेफिनेटली मैं बता रहा हूँ सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा मार्क्स आपका आएगा ऑल ओवर में, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन आता है हमारा, ईसाई धर्म के उद्भव पर प्रकाश डालिए, कैसे राइज हुआ क्रिश्चियनिटी ये बताना है। यीशु के जीवन वृत्तांत, जीवन का वितरण प्रस्तुत कीजिए, ईसा मसीह के बारे में जानना होगा यहाँ पे आपको, ठीक है। तो यहाँ पे पढ़ लेना है ईसा मसीह के बारे में। और ईसाई धर्म का बहुत फेमस ग्रंथ का नाम क्या है, तो हम सभी बाइबल का नाम सुने हैं, ठीक है, वही है ईसाई धर्म का सबसे फेमस ग्रंथ। आगे देख लेते हैं, तो नेक्स्ट आता है आपका यहाँ पे ईसा मसीह कौन थे, ईसा मसीह और उनके संदेश पर प्रकाश डालें, ठीक है। तो ईसा मसीह क्या बोलते थे, देखिए सभी धर्म का एक ही आधार था, एकेश्वरवाद, ठीक है। और विश्व का सबसे बड़ा धर्म है ईसाई धर्म, ठीक है, पूरा विश्व का, ऑल ओवर वर्ल्ड। चलिए नेक्स्ट है आपका यहाँ पे ईसाई धर्म कितने संप्रदायों में विभाजित है, फिर बताना है कि ईसाई धर्म के मौलिक विशेषताओं को बताइए, ठीक है। Christianity is divide into how many sectors या सेक्ट्स, ठीक है। Explain the fundamental characteristics of Christianity. Next देख लेते हैं, तो अगला है हमारा यहाँ पे क्वेश्चन, इसमें पूछा गया है भारतीय समाज पर ईसाई धर्म का क्या प्रभाव हुआ, उल्लेख करें। देखिए आपने देखा होगा कि झारखंड के या फिर बहुत सारे ट्राइब, स्पेशली मैं झारखंड बोल रहा हूँ, केरल बोल रहा हूँ, इन सभी जगहों में आ, पहले आया था मिशनरी स्कूल, मिशनरी स्कूल में शिक्षा दिया गया, फिर लोगों को ईसाई धर्म में बदला गया, ठीक है। तो ये बहुत सारे देखिएगा ट्राइब्स पीपल को या फिर बहुत सारे लोगों को ईसाई धर्म में रूपांतरण किया गया है, जो कि गलत है भाई। अपना धर्म को नहीं छोड़ना चाहिए, चाहे आप किसी भी धर्म से हो, ठीक है। हमेशा अपना धर्म का सम्मान करें। मैं भी अपने धर्म का सम्मान करता हूँ और दूसरे के धर्म का भी मैं रिस्पेक्ट देता हूँ, ठीक है। अपना धर्म को सम्मान और दूसरे के धर्म को भी सम्मान देना चाहिए, बट इसका अर्थ ये नहीं कि हम अपना धर्म को छोड़ दें, ठीक है। तो मैं हिंदू हूँ तो मैं हिंदू को भी मानता हूँ। मेरे बहुत सारे दोस्त इस्लाम हैं, जैन हैं, बौद्ध हैं, ठीक है। इन सभी को मैं मतलब कोई अंतर ही नहीं यार, क्या बताएं। हम लोग आराम से खाना पीना सब एक साथ करते हैं, कभी कोई अंतर नहीं लगा। लेकिन मीडिया का बात सुनिएगा तो लगेगा अरे बाप, यही तो है एकदम जानी दुश्मन है। <laughs> तो मीडिया के चक्कर में मत पड़िए, ठीक है, मीडिया आग लगा देगी। नेक्स्ट देख लेते हैं, अगला है इस्लाम के धर्म ग्रंथ कुरान पर प्रकाश डालना है एवं इस्लाम धर्म के मौलिक विशेषताओं को बताना है। कुरान शरीफ जो लोग पढ़े होंगे बहुत अच्छा, नहीं पढ़े हैं तो कभी लाइफ में एक बार ज़रूर पढ़िएगा, ठीक है। चाहे आप किसी भी धर्म के हो, कुरान पढ़िए, गीता पढ़िए, बहुत सीख मिलेगा। और बाइबल पढ़िए, ठीक है, और ज़ेंद अवेस्ता, मतलब बहुत सारा धर्म ग्रंथ है यार, किसका किसका नाम बताऊं, ठीक है। गुरु ग्रंथ साहिब भी पढ़ सकते हैं, सुत्त पिटक, विनय पिटक, अभिधम्म पिटक, पिटक त्रिपिटक पढ़ लीजिए, ठीक है। बहुत है, जितना भी धर्म ग्रंथ है सबसे आपको कुछ ना कुछ शिक्षा मिलेगा। क्वेश्चन है हमारा, इस्लाम में प्रमुख संप्रदायों का वर्णन करें एवं भारतीय समाज पर इस्लाम के प्रभाव क्या रहा, ये चीज़ बताना है, ठीक है। तो देखिए मैं टोटल आपके जितने भी हैं, ये 86 पेज का है, मैं सब आपको दे दे रहा हूँ। आप लोग अगर गेस पेपर नहीं खरीदे हैं तो खरीद लीजिएगा, ठीक है। बाकी जो लोग के पास अवेलेबल नहीं है अभी, या फिर जब आप बाहर में हो तब आप इसका उपयोग कीजिएगा, ठीक है। ओके बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टेक केयर। और आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन में इसका PDF मिल जाएगा, ठीक है, बाय। और जितना भी है सेक पेपर हो गया, एमडीसी हो गया, सबका अपलोडेड है और धीरे धीरे अपलोड कर दूंगा, और गेस पेपर भी सबका मिल जाएगा आपको, ठीक है, बाय।